पापड पापड या तो मैं खाने के साथ चाहिए होता है या मैं खाने के बाद चाहिए होता है तो पापड से रिलेटेड आज मैं आपके लिए एक रेसिपी लेकर आया हूँ जिसका नाम है पापड रो इसको अब हेल्दी इसनेक्स भी कह सकते हो इसको अब पैनासोन एक माइक्र में बिना ओलके बना भी सकते हो तो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की रेसिपी म मैंने एक माइक्कुरिसेफ बाउल ले लिया है अब इसमें एड़ करूंगा मैं अपने वैजेटों जो मैने लिया है ओन्यन को जिसको मैंने छॉप कर लिया शिम्ला बिर्च था था है स्वीट कउन अब तो आलो जिनको बोईल करके मैंने मैच कर लिया था अब इसमें एड़ करूँगों मैं शेजवान चटनी और एड़ करूँगों मैं इसमें मैगी मसाला और ब्लेक पेपर पाउडर और नमक स्वाद नुसार इन सबको एक साथ अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे लिड लगाकर अपने पैने सुरिक माइक्रोवेव अवन में रखेंगे माइक्रोवेव पावर टेवल हंडेट पे एक मिनट के लिए तो हमने जो पैनेसोरिक माइक्रोविव अवन में जो टाइम दिया था वो चुगा है कम्प्लीट अब इसे हम बहार निगा लेंगे अब इसमें आड़ करेंगे हम चीज अजय करेंगे अच्छेसे मिक्स इिसको से मिक्स करने के बाद प्रिटाइए लगा कर को दर्यार में लोग देन画 तब-णी में असके पाूंव कर अच्छे से आगे पीछे से बीगोने के बाद इसे मैं एक टीशू से वाइप कर दूंगा जैसे कि जो एक्स्टर वोटर वो हड़ जाएगा अब इसमें जो मैंने बैटर बनाये था इसमें फिल जो मैंने बनाये था और इसको रोल कर दूँगा ऐसे ही आपको और भी रोल त्यार कर लेने हैं जितने आपको बनाने है अब इसे मैं पैनाजोनिक माइक्रोवेव आव में रखूंगा और इसे टाइम दूँगा तो तो देख सकते हैं जो आपको में आपको जैसं में पैनाजोनिक माइक्रोवेव आवन रोल त्याग्यों कर देंगे तरन ओवर करने वाद इसे हम रखेंगे अपने सुनिक माइक्रोवेव अबने में और इसे देंगे 30 सेंड का टाइम तो देख सकते हैं जो हमने पैना सुनिक माइक्रोवेव में टाइम दिया था बहुत हुआ है कंप्लीट और आपके लिए हेल्थी पापड रोर बनके हो चुके हैं तैयार है इसनेक्स के तोर पर भी देख सकते हैं पर आंट